आज की वीडियो में आपके दिस्कस करेंगे inergy department, government अफ पंजाब में जो job Inc. उसके बारे में इस video lecture में हम आपको बताएंगे कि आप इन jobs के लिए apply कैसे कर सकते हैं इस job को apply करने की last date कौन सी है इसके लिए आपके qualification कितनी हुनी चाहिए age limit कितनी होनी चाहिए और application submit करवाने के बाद आप इसके test की त्यारी कहां से कर सकते है तमाम बाते इस वीडियो में आपके सा discuss करेंगे तो देखते इसमें कौन-कौन सी jobs है, सबसे पहले इसमें energy research head की job है इसकी जो salary है वो 65,000 है इसके लिए qualification और experience की होना चाहिए PhD की डिगरी होनी चाहिए आपके पास या MSC की MSC आपकी engineering में electrical या mechanical में होनी चाहिए उसके इलावा आपके पास इस field के related experience भी होना चाहिए 45 से 63 years इस jobs को apply करने की age limit है उसके बाद तरीफ expert की job है इसके लिए 45,000 आपकी salary होगी इसके लिए आपके पास MBA की डिगरी होनी चाहिए या master की डिगरी आपके पास finance में होनी चाहिए 10 years experience इस field के related भी आपके पास होना चाहिए उसके बाद energy policy expert की job है इसके लिए 45,000 age limit है MSC या BSC की डिगरी होनी चाहिए engineering engineering या electrical में या mechanical में minimum 12 years experience भी होना चाहिए आपके पास इस field के related उसके बाद oil and gas expert की job है इसके लिए 45,000 age limit है इसके लिए आपके जो qualification है MSC की डिगरी होनी चाहिए या BSC की डिगरी इंजीनरीं chemical या petroleum में होनी चाहिए इसके बाद minimum 12 years experience भी होना चाहिए इस field के related legal expert की job है 45,000 इसकी भी salary होगी इसके लिए आपके पास low graduate की डिगरी होनी चाहिए आपके पास 15 years experience इस field के related होना चाहिए आप इस job के लिए apply कैसे कर सकते हैं इस job को apply करने के लिए आपने www.jobs.punjab.gov.p के website पर जाना है और online आपने इस job के लिए apply करना है इस job को apply करने के जो last rate है वो 25,000, 2024 है इससे पहले पहले आपने इस job के लिए apply कर लेना है फिमेल्स भी इस job के लिए apply कर सकती हैं जब आपने इस job के लिए apply कर लेना है तो आपने इसके test की त्यारी कहां से करनी है इसके test की त्यारी के लिए अपने testpoint.p के website पर जाना है testpoint website पर आकर आप यहां नीचे आएंगे जब आप यहां नीचे आएंगे तो यहां पर click करेंगे और search को option आपके सामने आएगा इस पर आप click करेंगे और जैसे अभी हमने energy department में त्यारी करनी है तो हम यहां पर atomic energy लिखेंगे और search को option पर click करेंगे तो यहां पर इसके तमाम past papers, labels, video books, तमाम चीज़े खुल कर आपके सामने आज आएगे तो यहां से आप अपने test की त्यारी कर सकते हैं यहां पर आपको इसके तमाम past paper मिल जाएंगे जो के test की त्यारी के लिए फायदा मन साबत हो सकते हैं test point बहतरीन website है किसी भी job के test की त्यारी के लिए या आपने किसी भी paper की त्यारी करनी है तो आप यहां से कर सकते हैं तो यह थी आज की video, video पसंद आए तो like और share ज़रूर कर दीजेगा अल्लाह अफिस